Hello guys, welcome back to my YouTube channel TheGaming Priest. So आज की इस वीडियो में मैं अपने गार्डियन को अनलॉक करूँगा, अवेकन कैरेक्टर को। और फाइनली आज ही में हो गया है, मेरा अनलॉक हुआ है। हालाँकि मुझे थ्री टाइम सोडा खेलना था, बट हुआ क्या मेरे साथ, मुझे थ्री टाइम एक्स्ट्रा खेलना पड़ा क्योंकि टू टाइम जो है फेल सर्वर कनेक्टिविटी की वजह से फेल हो गया और एक टाइम इमॉर्टल रेट लग गई, तो उसकी वजह से मुझे ट्वेंटी सॉरी टू के जेम्स के साथ में आ, फिर से थ्री टिकट खेलना पड़ा। सो अब मैं चलता हूँ अवेकन की तरफ। सो यहाँ पे अवेकन की स्किल्स आपको दिख रही है। अवेकन अनलॉक है मेरा, जितना भी मिशन था वो आज कंप्लीट कर लिया मैंने और इसके बाद मैं इसको अनलॉक करूँगा। तो ये हुआ अनलॉक। अब सो अनलॉक करने के बाद में सबसे पहले हम लोग चलेंगे यहाँ से, एक बार देख लेंगे अवेकनिंग ट्रांसफ़र और एट्रीब्यूट के लिए। सो अभी पॉइंट रिमेनिंग एक है, सो दो पॉइंट चाहिए। तो पॉइंट का क्या है, ये पॉइंट शायद अप होगा जब आप इसे इन्हेंस करेंगे तभी पॉइंट आपका अब आगे बढ़ेगा। सो अभी एल है ठीक ठाक, फाइव अपने पास है, सो जो कि ट्रांजिट, लेकिन अभी क्या है डिबोलिक सोल नहीं है, सो बाद में उसको जब आएगा तभी कर पाएंगे। और अब बात करें तो हम लोग सबसे पहले जो अवेकन स्किल है उसको अनलॉक कर लेते हैं और अनलॉक करने के बाद उसको जो है सेट कर लेते हैं हर जगह पे जहाँ जहाँ पे है उसकी ज़रूरत। सो अवेकन जो ये मेन स्किल है ये तो हर जगह पे रहेगी आपकी, ये पीवीपी और पीवीई पी टीम पीवीपी सब पे रहेगी। और बाय डिफ़ॉल्ट एक नई स्किल्स ऐड हो गई। और सो यहाँ पे सब स्किल ऐड होने के बाद में अब हम वापस से चलेंगे अपनी स्किल्स की ओर पे। सो वहाँ पे देखेंगे अभी क्या क्या है, कितना जो लेवल अभी ये नया वाला है कितना कंप्लीट होगा। सो सो फाइनली यहाँ पे इसको भी अनलॉक कर दिया मैंने और अनलॉक करने के बाद इसको भी इक्विप करेंगे। सो जैसा कि अभी आप लोग देख रहे हैं, इक्विप करने के बाद अगर आप देख रहे हैं तो मेरे पास जो स्किल्स पॉइंट हैं वो तकरीबन 1.5 के ही हैं और वो मुझे इंक्रीज़ करना पड़ेगा। सो पहले इसको सेट करके एक बार लगाते हैं। सो ये जो है शॉटगन बॉक्स शॉट, सो इसको भी देखेंगे कि वर्क कैसे करती है ये वैसे बेसिकली।
सो अभी मैं अपनी इन्वेंट्री पे जाऊंगा और इन्वेंट्री से ओपन करूंगा skills point box approximately three thousand या उससे ज़्यादा। सो मैं आपसे डायरेक्ट ही मिलता हूँ। तो सो फाइनली मैंने जो है skills point open box open करके अभी मेरे पास सिक्सटी सिक्स थाउजेंड है। सो मैं अब यहाँ से इसको इन्हेंस करना चालू करूँगा, लेवल अप करूँगा अपनी स्किल्स का। सो लेवल अप करने के बाद में मैं फिर आपसे सो लेवल अप करने के लिए अभी मैं ऑटो ऐप क्लिकर का यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि अभी बार बार टैप करने में से टाइम ज़्यादा लगेगा। सो हंड्रेड टाइम्स में सो ये काफ़ी फास्ट कर देगा। सो बस इसको प्ले करना है। सो ये काफ़ी फास्ट करेगा। अब अगर नेटवर्क आपका थोड़ा सा वीक है तो थोड़ा टाइम ले लेगा, नहीं तो बहुत ही जल्दी कर देगा ये आपका। सो देखिए काफ़ी स्पीड में करता जा रहा है और कितना लगेगा कैसे। सो मैं अभी स्किल्स पॉइंट के बॉक्स अभी तो फ़िलहाल हैं लेकिन कुछ कम है। सो उसकी वजह से मैं बस उतनी ही स्किल्स को हंड्रेड और वन ट्वेंटी करूँगा जो मैं यूज़ करता हूँ। जो बाकी है वो मैं बाद में यू बाद में इन्हेंस कर लूँगा हंड्रेड वन ट्वेंटी, क्योंकि अभी जिसकी ज़रूरत है पहले उसे जो है इन्हेंस करेंगे, उसके बाद में जो लेफ़्ट बचेंगी सो उनको हम बाद में कर लेंगे। सो हालांकि जो तीसरे नंबर वाली स्किल्स है इसका कोई बेसिकली कोई यूज़ नहीं करता है ज़्यादा। सो मैं इसको अभी यहीं पे छोड़ दूंगा, इसको नहीं करूँगा मैं हंड्रेड और ना तो अभी वन ट्वेंटी, ये एटलीस्ट लास्ट में करेंगे हम। और जो स्किल्स कॉम्बो वाला जो फर्स्ट वाला है, जो सील्ड वाला, इसको भी मैं नहीं करूँगा क्योंकि जो कैनन है उसका यूज़ होता है पीवीपी में, मैं करता हूँ, तो इसलिए उसको वन ट्वेंटी करेंगे। और जो बाकी की जो हंड्रेड हैं ये सब बाय डिफ़ॉल्ट पीवीई में लगी हैं, आप देख सकते हैं। तो इनको करना जो है मोस्टली इम्पॉर्टेंट है। सो ये भी फाइनली हंड्रेड हो गई है। सो अभी मेरे पास ट्वेंटी सिक्स के बचा भी है। सो ट्वेंटी सिक्स के और अभी कहीं लगाने की ज़रूरत नहीं, इसलिए मैं ट्वेंटी के सेव कर लूँगा। और सेव करने के बाद मैं वापस से चलेंगे। सो यहाँ पे अभी आपको एक्सपी मिल जाएगी वन अप्रॉक्सीमेटली टू के के टू हंड्रेड के के आसपास। सो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे देखा क्लेम एट ट्विस, तो मैं यहाँ पे रिवॉर्ड क्लेम एट डबल कर लूँगा। सो यहाँ पे एक ऐड प्ले होगा। सो यहाँ पे ऐड प्ले होने के बाद में सो फाइनली ऐड प्ले हो गया है और अभी आपका जो भी एक्सपी मिलेगी वो आपकी डबल हो गई है। सो अब मैं यहाँ से फिर से वापस चलेंगे। सो वापस चलने के बाद में एक बार इन सॉरी गियर्स पे चलेंगे और गियर पे देखेंगे कि आ, जो अपना गोल्ड के साथ में एक्सपी बोनस वाला सेट लगा है कि नहीं। सो फाइनली ऑलरेडी जो है कलेक्ट करके रखे हैं, बस ट्रेट इनकी चेंज करनी है मुझे। सो ट्रेट मैं सैटरडे को चेंज कर लूँगा क्योंकि अभी जो है गोल्ड बोनस भी नहीं है। सो गोल्ड बोनस और एक्सपी 120 लेवल में एक साथ ही अप कर लेंगे। सो उसके लिए बस थोड़ा सा वेट करना है मुझे, क्योंकि टू टाइम्स जो है एक्स्ट्रा जो है क्लियर टिकट मैं वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि क्लियर टिकट भी अभी कम है। और एंसेंस लेवल अप करने के लिए भी आपको काफ़ी सारी क्लियर टिकट भी चाहिए और जो डबल वाली रिवॉर्ड है इंसेंस की वो भी टिकट आपको चाहिए, तो वो टिकट आपको ईजिली जो है गिल्ड्स सॉरी कैंप से मिल जाएंगी 200 400 डेली में रीसेट करने पे। और यहाँ से मैं एक बार बक शॉट जो है जो एक्सपी का, सो बक शॉट मैं एक बार ट्राई करूँगा, शॉटगन बक शॉट कैसे यूज़ करते हैं। सो वन ओके, सो बस बेसिकली ये दो बार यूज़ हुआ है और उसके बाद इसका स्किल जो कूल डाउन है वो 15 सेकेंड है, सो वो काफ़ी ज़्यादा है। सो अगर इस पे आप पीवीपी का जो रॉक स्टार है, सो वो अगर आप थ्री टाइम्स मतलब पूरा सेट यूज़ करेंगे तो आपको तकरीबन थ्री सेकेंड जो है इन लेस हो जाएगा। सो ये तकरीबन ट्वेल्व सेकेंड की ही बचेगी। सो वो करने पे सीपी भी कम होगी आपकी। सो फाइनली मैं यहाँ इसको इन्हेंस कर लेता हूँ, बेरी रिचार्ज, और इसके बाद हम लोग चलेंगे सीधा डिमोनिक रेड पे। सो मैं एक बार अपने गिल्डमेट से बात कर ले रहा हूँ, किसी को डिमोनिक रेड तो नहीं खेलनी। अगर किसी को डिमोनिक रेड खेलनी होगी सो उसको मैं इनवाइट कर लूँगा। सो बेसिकली क्या है कि गिल्डमेट के साथ या जिस अपने गिल्डमेट के साथ ही खेलें तो पॉइंट भी एक्स्ट्रा मिलेगा और क्लियर होने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि सीपी सबका सेम है और सीपी जिसका ज़्यादा होगा उसी के हिसाब से थोड़ा सा बेनिफिट मिलेगा। क्योंकि इसके पहले मेरी आर्चर की सीपी ज़्यादा है, बट जो ऑटो बैटल पे जो भी एन मतलब अपोनेंट और जो दूसरा बंदा होता है तो उसकी सीपी कम होती है, फोर मिलियन फोर्टी मिलियन या फिफ्टी फोर्टी मिलियन अप्रोक्सीमेटली। सो उस पर क्या है टिकट वेस्ट हो जाता है आपका, क्योंकि आपके अकेले पे काफ़ी टफ है। सो यहाँ पे अप्रोक्सीमेट सबका पावर सेम ही है, बस मेरा थोड़ा सा कम है। सो बाकी इनका एडजस्ट कर लेंगे, रियल वाला मैं एडजस्ट कर लूँगा तो सर तकरीबन सबका सिक्स मिलियन सिक्सटी मिलियन के आसपास है। तो देखते हैं फर्स्ट डिमोनिक रेड यहाँ पे सक्सेस होती है, अनसक्सेसफुल डिफीट होता है। सो क्या है वो देखते हैं। ओके, सो मैंने यहाँ पे आ, इसके पहले बाकी जितना भी मैंने खेला है, एक चीज़ मैंने नोटिस की, तो आपको जो है सबसे पहले आपको इतना ध्यान रखना है कि आपका जो मेन स्किल्स है फ्रॉस्ट कैनन या अल्टीमेट स्किल है, सो उसको आपको बस लैंड होते ही नहीं चलाना है, उसको एटलीस्ट वेस्ट करना है जब एनिमी की पावर वन वन टेन मतलब जो एच पी बार है बकूरा का वो 110 रह जाए, उसके बाद आपको चलाना है। और दूसरी बात आपको एक चीज़ और ध्यान देना है कि जितना हो सके एनिमी के बिहाइंड रह के आपको मारना है। सो मेरा ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया। सो आपको बिहाइंड रह के मारने पे ना आपको बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि उसकी जो अल्टीमेट या कुछ भी मारेगा तो लगेगा नहीं उतना टाइम से। सो मैं ट्राई कर रहा हूँ उसके बैक से ही मारने के लिए, और जो बाकी के दो प्लेयर आपके फ्रंट से मार रहे हैं सो आपको इस पर बेनिफिट मिलेगा। सो ये घूमा अगर तो फिर दिक्कत है, लेकिन बिहाइंड रहने से ज़्यादा आपको बेनिफिट। और जो सो ये रिंग आउट शायद हो गया मेरा प्लेयर, तो कोई नहीं, अभी हम लोग दो हैं। सो देखते हैं। सो ये जो इधर भी अभी डैमेज मुझे लग ही रहा है, सो काफ़ी डैमेज। सो ये तो भाई अलग है। सो ब्लैक होल कहाँ से आएगा कुछ पता नहीं है। सो मेरा फ्रॉस्ट कैनन का लगना चाहिए बट लगा नहीं, पता नहीं क्या। सो शील्ड बेस के साथ में बकशॉट। फाइनली ये हुआ, सक्सेसफुल हो गया। सो फर्स्ट डिमोनिक रेड जो है सक्सेस हुई है, और जो बाकी की हैं वो भी देखते हैं।
सो फाइनली यहाँ पे जो है three times demonic raid successfully मैंने कंप्लीट कर ली है। और अब उसके बाद चलेंगे, अभी मुझे जो डिबोलिक स्टोन मिला है सो वो फाइव यूज़ करके मैं अपना जो है सी पी इन्हेंस करूँगा थोड़ा सा। सो अप्रोक्सीमेटली फाइव के के आसपास फाइव हंड्रेड के के आसपास सी पी अप होगा मेरा। सो जल्दी से चलते हैं और सी पी देखते हैं वहाँ पे। यहाँ पे कंप्लीट हुआ है। बस मुझे एक बार एल स्टोन मिला है रिफाइन वेपन का। सो फाइनली यहाँ पे लेवल अप के लिए आपको फाइव जो है डिबोलिक स्टोन चाहिए। सो मेरे पास सिक्स ऑलरेडी हैं तो मैं फाइव से इसको अप कर लेंगे। और ऑलरेडी लिखा है अटैक कितना तो ये फाइव मिला है आपको। फाइव हंड्रेड के आसपास का सीपी बढ़ा है मेरा। और अब जो है नाइन टाइम्स आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा तो इसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा तकरीबन। सो अप्रोक्सीमेट एट आपको एट डेज़ लग जाएगा बाकी के स्टोन को कलेक्ट करने के लिए, क्योंकि दो ही मिलता है। सो उस हिसाब से फोर्टी फाइव आपको चाहिए और इसके लिए आपको थर्टी एट चाहिए तो ट्वेंटी वन है। सो बस आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट अपनी वीडियो पे। Till then tata bye bye take care.